नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में जिला कोई भी हो, Bihar सरकार की यही कोशिश है कि tourism को बढ़ावा दिया जाए, ताकि देश और विदेशों के पर्यटक जब भी Bihar की सरजमी पर आए, घूमने के कई विकल्प उनके सामने मौजूद रहे, जिससे Bihar का नाम तो देश प्रदेश में बढ़ेगा ही, साथ ही Bihar को राजस्व का भी फायदा हो और Bihar पर्यटकों के घूमने के लिहाज से उनकी लिस्ट में शामिल हो। यही कारण है कि Bihar सरकार एक साथ अलग-अलग प्रोजेक्ट पर काम कर रही है, जिसमें से एक है Bihar का नया tourism project. इसी कड़ी में वन एवं पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग ने जमुई जिले में लगभग आधा दर्जन जगहों को eco-tourism के लिए चिन्हित कर राज्य सरकार को प्रस्ताव भेज दिया है, जिसमें जमुई जिले का नाम भी शामिल है। इतना ही नहीं, विभाग ने तो जमुई जिले के छह स्थलों को eco-tourism के लिए चिन्हित किया है, जिसमें झाझा प्रखंड स्थित नकटी पक्षी आश्रयणी, खैरा प्रखंड के कुंडग्राम जन्मस्थान और पंचभूर झरना, बरहट प्रखंड के पतनेश्वर मंदिर के समीप स्थित कटौना पहाड़ी, चकाई प्रखंड स्थित नारोदह झरना और झाझा प्रखंड के सिमुतल्ला स्थित हल्दिया झरना शामिल है। सबसे खास बात यह है कि खैरा प्रखंड के कुंडग्राम जन्मस्थान के समीप डेढ़ किलोमीटर लंबा हैंगिंग ब्रिज यानी कि लटकता हुआ पुल बनाया जाएगा, जो कि आने वाले समय में पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र होने वाला है। इतना ही नहीं, Bihar के जमुई जिले में हैंगिंग ब्रिज के साथ ही नकटी पक्षी आश्रयणी के समीप चार स्टे होम, वॉच टावर और बांस का सिटिंग स्पॉट भी बनाया जाएगा। साथ ही पंचभूर झरना के पास कटौना पहाड़ी के समीप और नारोदह झरना के समीप ट्रैकिंग रूट के साथ साथ पर्यटन विभाग के निर्देशानुसार कई प्रकार की सुविधाओं का भी विकास किया जाएगा, जिसको लेकर जमुई जिला प्रशासन की तरफ से स्वीकृति मिल गई है। जमुई के जिला वन पदाधिकारी पीयूष बर्नवाल ने बताया है कि इन सभी स्थलों के eco-tourism के तहत विकसित करने के लिए प्रस्ताव भेज दिया गया है। स्वीकृति मिलने के साथ ही कार्य प्रारंभ कर दिया जाएगा। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो अगले साल जमुई eco-tourism का हब बन जाएगा, जिसके तहत ही जिले के आधा दर्जन जगहों को eco-tourism के लिए चिन्हित किया गया है। वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग ने जिले के अलग-अलग प्रखंडों के छह स्थलों को चयनित कर राज्य सरकार को प्रस्ताव भेज दिया था, जिसके बाद अब इन जगहों को इको फ्रेंडली और tourism के लिए विकसित करने की योजना बनाई गई है।
साथ ही कई तरह की सुविधाओं का भी विकास किया जाएगा। विभाग को बस स्वीकृति मिलने का इंतजार है। बताया जाता है कि यह सब पर्यटकों को आकर्षित करने के दृष्टिकोण से किया जाएगा। इन सभी स्थलों पर पर्यावरण संरक्षण को ध्यान में रखते हुए आधुनिक तकनीक से पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कई प्रकार के निर्माण कार्य भी किए जाएंगे, जिसके बाद उम्मीद यही जताई जा रही है कि आने वाले समय में Bihar में पर्यटकों का मेला और ज्यादा देखने को मिलने वाला है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।